हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम आप लोग के साथ अपना मेकअप वीडियो लेकर के आए हैं। जो डेली का मेकअप होता है तो वो मेकअप रूटीन हम लेकर के आए हैं कि हम अपने मतलब डेली का मेरा मेकअप कैसे होता है, किस तरीके से हम अपना डेली का मेकअप करते हैं। तो आज इसीलिए हम आप लोग के साथ अपना मेकअप वीडियो लेकर के आए हैं। तो आप लोग वीडियो पे बने रहिए।
तो सबसे पहले जो हम अपने चेहरे पे लगाएंगे तो वो है निविया का soft vitamin E light moisturiser. तो सबसे पहले अपने स्किन को मॉइस्चराइज कर लेंगे, क्योंकि इसको नहीं लगाएंगे तो हमारा जो चेहरा है वो लगेगा जैसे फटा फटा सा लगेगा, रूखा सा लगेगा। जैसे अभी ठंडा का मौसम है तो स्किन ड्राई हो जाता है। तो आप अपने चेहरे को क्रीम लगाने से पहले मॉइस्चराइज ज़रूर कर लें। आप इसके जगह एलोवेरा जेल भी ले सकते हैं। तो देखिए हम अच्छे से अब पूरे चेहरे और गर्दन पे अप्लाई कर लिए हैं। उसके बाद ये क्रीम है मेरे पास गार्नियर का skin naturals light complete fairness serum cream. तो अब हम ये क्रीम लगाएंगे। तो मेरा जो चेहरा है वो थोड़ा ऑयली है, सारे जो क्रीम है मेरे चेहरे पे सूट नहीं करते हैं, मेरे पिंपल्स निकल जाते हैं। तो इससे पहले जो था हम बीको लगाते थे, लेकिन जब से ये लगाना शुरू किए हैं ना तो मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद आया है ये क्रीम। मतलब पिंपल्स भी नहीं निकलते हैं और चेहरा भी बहुत अच्छा से निखर के आता है, बहुत मतलब अच्छा लगता है मुझे ये बहुत ज़्यादा। पर्सनली पूछे तो मुझे बहुत ज़्यादा ये क्रीम पसंद आया है। आप लोग अंतर देख रहे होंगे कितना अच्छा और नेचुरल भी लगता है, बिल्कुल नेचुरल लगता है। और आप जो भी क्रीम अप्लाई करें तो नेक और चेहरे दोनों पे, मतलब स्किन पे दोनों पे करें, क्योंकि नहीं तो नेक और चेहरा जो है अलग लगेगा देखने में। तो उसके बाद जो है हम ये पाउडर का यूज कर रहे हैं, ये है वाइट टोन फेस पाउडर। तो ये ऊपर से बिल्कुल हल्का सा लगाएंगे, ज़्यादा नहीं लगाएंगे क्योंकि हम फाउंडेशन भी नहीं लगाए हैं, इसके लिए हल्का सा ये पाउडर लगा रहे हैं तो अच्छा चेहरा निखर के आएगा। और उसके बाद देखिए ये है मेरे पास काजल, तो ये ब्लू हेवन का मेरे पास काजल है। तो आप इसको आईलाइनर के तरह काजल, सॉफ्ट काजल आईलाइनर, तो आप इसको आईलाइनर के तरह भी यूज कर सकते हैं। तो हम देखिए इसी से आपको आईलाइनर की तरह यूज करके आपको बता रहे हैं, क्योंकि बहुत से लोग के पास आईलाइनर नहीं होते हैं, तो इसके लिए। और अगर सच बताएं तो हम डेली मेकअप में आईलाइनर नहीं लगाते हैं, बस कभी कभार मन हुआ तो लगा लिए, वैसे नहीं लगाते हैं। तो लेकिन आप लोग को हम लगा के दिखा रहे हैं कि आप लोग इससे आईलाइनर की तरह भी इसको यूज कर सकते हैं। तो देखिए इससे भी बहुत अच्छा से लग जाता है, क्योंकि बिल्कुल पेंसिल की तरह इसमें काजल रहता है, तो बहुत अच्छा से आईलाइनर लग जाता है। तो देखिए मुझे बहुत ज़्यादा मेकअप का आइडिया तो नहीं है, बहुत ज़्यादा मेकअप करना नहीं आता है, लेकिन मुझे जितना आता है, जिस जिस तरीके से हम करते हैं, बस वही आप लोग के साथ शेयर कर रहे हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं। तो जो भी आप लोग को लगे गलत तो आप लोग मतलब इग्नोर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि बहुत कुछ मुझसे आप लोग को सीखने को मिलेगा और बहुत कुछ आप लोग से मुझे सीखने को मिलेगा। अगर ये प्लेटफॉर्म पे हम आए हैं तो क्योंकि सबका देखिए अलग अलग होता है ना, इसलिए। और यहाँ पे देखिए हम यही काजल से ही आईब्रो पेंसिल के तरह भी यूज कर रहे हैं। एक ही काजल से आईलाइनर काजल भी लगा रहे हैं और आईब्रो पेंसिल भी के तरह भी यूज कर रहे हैं। आईब्रो को भी फील हम इसी से कर रहे हैं। और बिल्कुल हल्के हाथों से आप इससे आईब्रो फील कीजिएगा, क्योंकि ये काजल है तो ज़्यादा डार्क भी हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा, तो इसलिए। और उसके बाद आता है बिंदी लगाने के बारी, क्योंकि हम लोग के इंडिया में तो बिना बिंदी और सिंदूर से हम लोग का मेकअप जो है कंप्लीट नहीं होता है। तो छोटा सा बिंदी भी हम रेड कलर का लगाए हैं। और उसके बाद हम ये जो लैक्मे का लिपस्टिक है मेरे पास, तो हम लैक्मे का ही लिपस्टिक यूज कर रहे हैं अभी। तो लैक्मे का लिपस्टिक लगा रहे हैं, रेड कलर में है। और देखिए हम कंघी से ही आईब्रो को भी सेट कर रहे हैं। तो आप मतलब घर के कुछ सामान से ही, कुछ चीज़ों से ही आप अपना डेली का मेकअप कर सकते हैं और वो भी बहुत अच्छे से कर सकते हैं। ज़्यादा आपको खर्चा करने का ज़रूरत भी नहीं है। और देखिए जो भी प्रोडक्ट हम आप लोग को इसमें दिखाए हैं, कोई भी ज़्यादा महंगा नहीं है। अब इसके बाद आती है सिंदूर लगाने की बारी, क्योंकि सिंदूर के बिना तो हमारा मेकअप अधूरा रहेगा। तो इसके लिए सिंदूर लगाते ही चेहरा खिल उठता है, मतलब लगता है कि अब मेकअप हम लोग का पूरा हो गया है, श्रृंगार पूरा हो गया है। और अभी इयरिंग नहीं पहने हैं तो इसीलिए थोड़ा सा लग रहा होगा उदास चेहरा, तो अब इयरिंग भी हम पहन लेते हैं। और अब देखिए ये मेरा फाइनल लुक है। तो आप लोग का, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आज का मेकअप आप लोग को कैसा लगा। ये डेली मेकअप है मेरा, बस इसमें जो आज है हम आईलाइनर लगाए हैं वो भी आप लोग को सिर्फ दिखाने के लिए कि आप यही काजल से आईलाइनर भी लगा सकते हैं। और वैसे हम इसी तरीके से डेली का मेकअप करते हैं और बिल्कुल simple makeup रहता है मेरा।
ये था मेरा डेली का makeup look. तो I hope आप लोग को आज का makeup video पसंद आया होगा, जो मेरा डेली का मेकअप होता है। तो आप लोग भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा।